इग्णू ने जारी किया इग्णू फरवरी परिच्छा 2021 इग्णू फरवरी परिच्छा में उत्तर हम कैसे लिखे ताकि हंड्रेट में कम से कम 98 मार्क्स तो मिलेगा ही मिलेगा तो दोस्तों बताना चाहेंगे हम कि यदि आप भी 100 में 98 मार्क्स लाना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को पूरी का पूरी जरूर से जरूर देखते रहेगा ताकि आप भी 100 में कम से कम 98 मार्क्स प्राप्त हो सके सबसे पहले आप सभी निचे कमेंट लिखें दोस्तों कि आप जो है कितने मांक्स लाना चाहते हंडेट में 98, 95, 96 कितने मांक्स लाना पसंद करतें निचे कमेंट करके जरू बताईएगा और आप उत्तर कैसे लिखेंगा कितना पेज होना चाहिए आखे दो नंबर में कितना चार नंबर में कितने पेज होना चाहिए कितने लाइन होना चाहिए इन सारे का सारे जानकारी आपको इस वीडियो में देंगे जैसे कि दोस्तों आप यहां पर स्क्रीन पर देख पा रहे हमारे पास एक स्टूडेंट का यहां पर कोपी है जैसे कि यहां पर देख पा रहे जो की चेक किया हुआ कोपी है और बताना चाहेंगे इसमें जो है देख पा रहे हैं पूरा का पूरा डिटेल में लिखेंगे तो आपको पूरी वीडियो दिखाएंगे इसमें ताकि बने रहेगा पूरी काफी इंटेस्ट होने वाले और वो कोपी में क्या-क्या चीज कमिया उन सारे कमी को दूर करेंगे और आपको बताएं कि जो विद्धाटी गलती कर रहें वे आप गलती ना करें यदि आप 98 मार्क्स चाहते है तो वो इसा गलती बिल्गल भी ना करें अदरबाश दोस्तों आपका भी मार्क्स यहां फर नहीं मिलेंगे बदकि पासिक मार्क्स भी नहीं मिल पाएंगे इसलिए 98 का सपना देखना तो दूर क्योंकि पूरा चीज अगर आप नहीं चानिएगा तो बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाएंगे तो चलिए दोस्तों आपको बताते चैनल पर नहीं तो जरू सस्क्राइब के रख लेजिए कि इगनू सरे लेटर ह पल-पल खबर आपको देते रहते हैं जो भी घटना घटी सबसे पहले आपको बताना चाहेंगे दोस्तों कि आप सभी का जो परिच्छा है वो अलग-लग परकार का परिच्छा होता है बताना चाहेंगे कि पहला जो परिच्छा में अब्जेक्टी टैप के कोश्चन पुछे जाएंगे 6 marks 10 marks और 12 marks और 20 marks के भी आपका question जो यहां पर पुछे जाते हैं यानि अलग अलग प्रकार का अलग अलग question में marks पुछे जाएंगे अब यहां पर दोस्तों सबसे मुद्दे की सवाल यहां पर यह है कि यदि हम 2 marks के question अगर पूछेंगे तो कितने पेज दे दोस्तों यदि एक marks का पूछा यानि objective का पूछा तो जो आपका options दिया गया ओही एंसर है इसके अलबा उसमें कुछ भी छेड़जाड मत करें लेकिन दोस्तों यदि आपका दो नंबर का question पूछा गया आपके examination में तो आपको कम से कम आधा पेज से एक पेज तो आपको answer लिखना ही पड़ेगा किसी भी हालत में आधा पेज से एक पेज जरूर से जरूर लिख कराएगा अधरवाज आपको marks नहीं मिलेंगे ठीक है अब पांच नंबर में क्या होते हैं यह चीज़ समझे यहां पांच मास के question अगर आपसे पूछे जा रहे हैं दोस्तों तो जिसमें यही 100 वर्ड लिखा है तो कम से कम दो से तीन पेज आपको लिखने ही है अब आपको बताएंगे यहां पर इगनू परिच्छा का जो पेज है वो कितने साइज कर रहता है तो दोस्तों यहां पर देख पा रहे हैं यहां पर हमारे पास इगनू का कुछ पेज है आपको हम साइज दिखाना चाहेंगे दोस्तों इसी परकार से इतना ही बड़ा का जो है आपका पेज रहेंगे जिसे क है इसी पूरा पीज में यहाँ जो आप पेज का पूरा जो साइज आपको यहां पर नजर आ रहे इसी में दो से अड़ाय पेज तक आपको रख आपको जो ए लिखने हैं ठीके लिखने कैसे इसके वी बारें बताएं जो बहुत इंट्रिस्टेट होने यह थे 5 marks वाले यदि आपके पास 6 marks का question पूछा जा Rod जा रहा है जिसमें 100 word ही है तो 2 से 3 page भी आपका इसका answer दें नहीं दें देने दोस्तो acces box के पूछे जा रहे है तो 88 word में है तो कम से कम 5–6 page और यदि 12 marks के question पूछे जा रहे है और 800 वाट पूछे जा रहे तो कम से कम 5-6 पेज का आपको उत्तर देने लेकिन दोस्तों यदे 20 मार्क्स के कॉश्चन पूछे जा रहे जिसमें नमबर ओफ 500 वाट से तो कम से कम 7-8 पेज आपको एंसर आपको देने अब एंसर ये तो हुआ दोस्तों की कितने नमबर के रहेंगे तो कितने मार्क्स जो है हमें देने जिससे कि आपके पास एक एंसर यहाँ पर एक प्रिवेज सेर का कॉश्चन पेपर है दोस्तों जिससे देख पार है इसमें टोटल जो है नमबर ओफ जो है यहाँ पर देख पार है जो है नमबर अच्छे मिलेंगे अगर यही पर दोस्तों बारो है तो कम से कम दोस्तों 5 से 6 पेज आपको लिखने होंगे और यदि 6 मार्क्स के अगर आपसे पूछे जा रहे कम से कम 2 से 3 पेज जिसे कि हमने नमबर के हिसाब से बताया उसके हिसाब से आपको यहाँ पर लिख जिसे कि 10 no wala question 800 वड् economics इहां पर एक बात बताए में joe hee hee question paper क्या इसमें आप गिन पाएगा। कि यहấ permission 1 वड्न होग, 2-%3 वड्न होग, 4-&-5 वड्न होग अप इस परकार से आप गिन नहीं पायेगा परिच्छा में इसी के कारण इन सभी के कारण दोस्तों बचने के लिए जो है हम लोग पेज बाई पेज करते और दूसरी सबसे खास बात दोस्तों जैसे कि यह जो भी बंदा का जो पेपर है यह कोपीज पेपर है तो हम किसी के बुराई नहीं करना चाहते नहीं किसी के बारे में अच्छाई काना चाहते जो सच है सिप सच के सिवा हम कुछ नहीं बोलते आज तक आपकी यूटूब चनल में मेरे पास जो कोई भी फरजी या फेक वीडियो नहीं मिला होगा जो भी बीडियो है, हकीकत में बीडियो दियें और with probe के साथ आपको बताएं, तो आज भी हम आपके पास लाहें, with probe के साथ, दोस्तों, एक बात बताजिए, ठीक है, अगर अगर जिसका भी यह copy है, यदि आप देख रहे होंगे, तो आपके लिए एक सला है बुरा मत मानिएगा दोस्तों आपके लिए सला है जिसका भी कोपी है वो अगर बंदा देख रहा है तो ध्यान से देखिए वो है जो है बड़ा थोड़ा राइटिंग उनको सुधारना पड़ेगा काफी घिस्पिट घिस्पिट देख पारें साफ नहीं है इसके कारण इस बंदे को अच्छे माक्स भी प्राप्त नहीं हुए होंगे यानि कि आपका जो है राइटिंग भी बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट करेगा आपके एक जामनेसन में आप खुद देख सकते हैं यहाँ पर कितने घिस्पिट घिस्पिट लिखेगे यहाँ पर नजर नहीं आ रहे इसलिए आप अपने जो भी कोपी लेंगे जो भी कोपी लिखेगा वो पूरा का पूरा साफ सुत्रा हो और दूसरी बात यहाँ सबसे खास दोस्तो यहाँ जो एक लैनिंग दिया गी एक बहुत इंपॉर्टन बात हम आपको बता रहे हैं कोई भी बात ऐसा नहीं बताए यहाँ जो लैनिंग दिया गी है इस लैनिंग के इधर आपको किसी भी परकार का कुछ भी नहीं लिखना है आप यहाँ से इतना ज़्यादा भी नहीं जादा इधर भी नहीं बलके यहां से आपको राइट करने जिसे द लिखना है तो यहाँ पर दोस्तोड़ यहाँ पर इस परकार से हम लिखेंगे द ट यहां से कम से कम दोस्तों लिखना था यहां से इधार थोड़ा सा मतलब उधर जगह चुड़ी तो किसी लैन में थोड़ा ज़ादा है तो किसी में कम है तो किसी में ज़ादा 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 है तो किसी में कम छोड़ा है मतलब एक land से नहीं लिखाई है दोस्तो इस land से इस परकार से एक land से आपको लिखना होगा यह भी भहुत माइने रखता है आपके marks को कभर करने में इस सारा चीज़ आपको check किया जाता है क्यूंकि दोस्तो आप यहां literature क्या लिखे वो important नहीं रहता है आप कितने लंबा लिख थोड़ा सबे रूल से दिया आप फुलो कर लेंगे 100% हम guarantee देंगे आपका 90 नंबर से उपर आपका 90% से उपर marks आएगा ही आएगा 100% guarantee इसलिए जो हम आपको इस copy में trick दिये उस trick को जरूर अपनाईएगा कितने marks कर रहेंगे कितने page लिखने इस सारे जानकारी हमने आपको इस वीडियो के ताथ बहुत ही अच्छी तरिके से बता दी यदि वीडियो अच्छा लगे तो like करिएगा share करना बोले और एक question आपको दे रहें यदि आप जानना चाहते कि examination में में उत्तर लिखने के लिए कितने परकार का pen का परियोग करना चाहिए और कौन से कौन से color का परियोग करना चाहिए ताकि 98 marks प्राप्त हो तो नीचे comment करके जिरूर बताईएगा इसके लिए हम एक separate video बनाएगे जिसमें आपको प परकार्ट से हम लिखेंगे ताकि 98 marks तो अगर यदि आप जानना चाहते हैं तो नीचे comment करिए कि कलम कौन सा कलम हम परियोग करें इस परकार्ट से बहुत सारे विद्यार थी अगर comment करना इस start कर दिए तो उसके लिए भी हम अलग सा video बनाकर आपके सामने provide कर देंगे ताकि पूरा जम कर त्यारी करें फरवरी परिचा में और 98 marks समी बिद्यारतों को आ जाए चली आज का वीडियो यहीं पर रखते हैं आज की इस वीडियो में पूरी जानकरी हम दे दियें यदि वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें ना सेर करना ना भूलना चैनल पर ने तो स